नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Spiritual Guru में। आज हम बात करेंगे Bhagavad Gita के Adhyay 2 के बारे में। पहले हम इस अध्याय का संक्षेप में विचार करेंगे। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन की मोहित और उदासीन स्थिति को देखते हुए उन्हें ज्ञान और कर्म योग के माध्यम से राष्ट्रीय और नैतिक कर्तव्य का पालन करने के लिए प्रेरित करते हैं। इस अध्याय में अर्जुन के अवसाद, धर्म संकट और जीवन के महत्वपूर्ण संदेशों को व्यक्त किया गया है। आइए अब हम इस अध्याय से प्राप्त कुछ महत्वपूर्ण जीवन सूत्रों पर चर्चा करें। पहला सूत्र है, तुम कर्म करो, फल की चिंता मत करो। दूसरा सूत्र है, सच्चे मन से कर्म करो, सफलता या असफलता के संग मोह नहीं करो। तीसरा सूत्र है, तुम्हारी आत्मा को कोई भी हत्या नहीं कर सकता, वह अमर है। चौथा सूत्र है, तुम्हारी आत्मा किसी से नफरत नहीं कर सकती, सामान्य दृष्टि से उसे देखा नहीं जा सकता। पांचवा सूत्र है, जो शरीर में व्याप्त है वह अविनाशी है। तो दोस्तों, ये थे Bhagavad Gita Adhyay 2 से प्राप्त कुछ महत्वपूर्ण जीवन सूत्र। इन सूत्रों को अपने जीवन में अमल करके आप खुशहाल और समृद्ध जीवन जी सकते हैं। यदि आप और अधिक ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल Spiritual Guru को सब्सक्राइब करें और अपनी राय नीचे कमेंट में जरूर दें।